हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है find the smallest number which when divided by 25, 40 and 60 leaves remainder 8 in each case. क्या करें भाई, फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर, हमें वो स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड आउट करना, ढूंढना है, जिससे अगर मैं 25 से 20, 40 से या 60 से डिवाइड करूं, जिस नंबर को मैं अगर 25, 40 और 60 से रिमाइंडर करूं, ओह डिवाइड करूं, तो ईच केस में 8 क्या रहना चाहिए, रिमाइंडर रहना चाहिए। हमें वो स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड आउट करना। तो इसके लिए हम क्या करते हैं भाई, 25, 40 और 60 का क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। भाई जब भी इस ढंग का क्वेश्चन हो कि हमें लीस्ट नंबर फाइंड आउट करना है जिससे इन नंबर से कंप्लीट डिवाइड हो जाए, तो हम क्या करते हैं, उसका एलसीएम ले लेते हैं उन नंबर्स का। एलसीएम क्या होता है हमारा, L C M, least common multiple. Least common multiple का मतलब होता कि मैं 25 की टेबल बोलूँ, 40 की टेबल बोलूँगा और 60 के। सबसे पहले तीनों की टेबल में जो कॉमन आएगा वो हमारा एलसीएम होता है। तो वो कंप्लीट डिवाइड हो गया, हो जाएगा इनसे। तो हम निकाल के देखते हैं, देखो 2 25 तो ऐसे रहेगा, यहाँ 20 आ जाएगा, यहाँ 30 आ जाएगा भाई 2 से। अगेन 2 से 25 तो ऐसे रहेगा, यहाँ हमारा 10 आ जाएगा और यहाँ हमारा 15 आ जाएगा। फिर 2 से देंगे भाई 25 तो ऐसे रहेगा, यहाँ हमारा 5 हो जाएगा और 15 में हमारा ऐसे रहेगा। अब हम 5 से 3 से देंगे भाई, 25 ऐसे रहेगा, 5 भी ऐसे रहेगा, लेकिन 15 में 3 की टेबल जाती है, 3 5 जा 15। अब 5 से दो भाई, 5 5 जा 25, 5 1 जा 5, 5 1 जा 5। अब इससे भी 5 से। अब देखो एल सी एम हमारा क्या आया, two multiply two multiply two multiply three multiply five multiply five, two two जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेंटी फाइव। अब देखो twenty four into twenty five कर दो भाई, फाइव फोर जा कितना होता है ट्वेंटी, फाइव टू जा टेन और टू कह रही थी ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, जीरो यहाँ टेन हो जाएगा, eight two ten, four one five one six. भाई जो हमारा आ रहा कितना आ रहा, इसका एलसीएम आ रहा 600 आ रहा। अब देखो ये कह रहा था find the smallest number which when divided by 25, 40 and 60 leaves remainder 8। ये वो नंबर है जो तीनों नंबर से कंप्लीट डिवाइड होगा। ये तो एलसीएम है भाई, तीनों के टेबल में आ रहा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल है। अब हमें तो वो नंबर चाहिए जिनसे 8 रिमाइंडर है, तो हम क्या करेंगे भाई, 600 में क्या कर देंगे, 8 को प्लस कर देंगे, तो ये हो जाएगा 608। वो नंबर हमारा क्या हो जाएगा, 608। आया आपको समझ? भाई हमें कह रहा था कि वो नंबर फाइंड आउट करो, ढूंढो, जिससे अगर मैं, जिसको अगर मैं इससे इससे डिवाइड करूं तो रिमाइंडर रहना चाहिए 8। हमने जब इसका एलसीएम निकाला तो हमारा 600 निकला। 600 वो नंबर है जो इनसे कंप्लीट डिवाइड होगा। हमें तो 8 रिमाइंडर चाहिए, तो हमने 8 प्लस कर लिया भाई, तो 608 हो गया। ओके।